पदुमतरा में गो वंशों की हुई दर्दनाक मौत से आक्रोशित विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल ने की कार्रवाई की मांग और गोवंश की मौत के मामले में जांच की मांग की जा रही है। उन्होंने इसी मांग को लेकर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल का कहना है कि भूख, प्यास और उचित देखभाल के अभाव में दो दर्जन से अधिक गोवंश की मौत होने का आरोप लगाया है और दोषियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। गौ माता के साथ हुए अत्याचार और विभत्स दर्दनाक मृत्यु के दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग की है और कार्रवाई न होने पर विश्व हिंदू परिषद, हिंदू समाज और गोभक्तों के साथ संगठन उग्र आंदोलन की चेतावनी भी दे चुका है। ज्ञापन देने के दौरान विश्व हिंदू परिषद के विभाग मंत्री अरुण गुप्ता, जिला अध्यक्ष ओम प्रकाश अग्निहोत्री, कोषाध्यक्ष लव कुमार मिश्रा और साथ ही में बजरंग दल विभाग संयोजक प्रशांत दुबे, जिला विद्यार्थी प्रमुख गगन साहू, जिला गोरक्षा प्रमुख अंशुल कसार, साथ ही में विहिप नगर मंत्री बाबा जी मेश्राम और बजरंग दल नगर गोरक्षा सह प्रमुख दिव्यांश साहू सहित हेमंत राजपूत सहित बड़ी संख्या में गो सेवक मौजूद रहे। लगभग 18 से 20 गोवंशों की तड़प तड़प कर दर्दनाक मृत्यु हो गई है और जिन्हें कुत्ते और जंगली जानवर नोच नोच कर विभत्स तरीके से खा रहे हैं और गोवंशों के साथ किया गया यह पाप असक्षम है, साथ ही में कानून के अंतर्गत दंडनीय है, जिसके आक्रोश में विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल ने शासन प्रशासन से 18 गोवंशों की भूख प्यास और सुरक्षा के अभाव में हुई दर्दनाक मृत्यु के संबंध में जांच करवाकर दोषियों पर कानूनी कार्रवाई किए जाने को लेकर ज्ञापन दिया। छत्तीसगढ़ में गोहत्या, गो तस्करी अपने चरम पर है। यहाँ ना तो चिकित्सा व्यवस्था है और गोठानों के नाम पर केवल बंदी गृह मौजूद हैं, जहाँ पर गोवंशों को बिना किसी चारा पानी के कैद कर कर रखा जाता है।
देखिए, राजनांदगांव के इस शहर के नज़दीक एक गांव है पदुमतरा। पदुमतरा में अभी जो मौसम ख़राब हुआ है, हफ्ते भर पहले से 50-60 गौ वंशों को जो सोसाइटी बोलते हैं धान संग्रहण केंद्र, वहाँ सोसाइटी में घेराबंदी है, वहाँ पर 50-60 गौ वंश को ठूस के भर दिया गया था। ना वहाँ पर चारा की व्यवस्था, ना पानी की व्यवस्था और ना ही वो बचने के लिए किसी भी स्थिति में आ, मतलब विपरीत मौसम से बचने के लिए कोई भी गौवंश की सुरक्षा की व्यवस्था थी। उसका परिणाम ये हुआ कि परसों नरसों से वहाँ पर जो गौवंश थे भूख प्यास से तड़प तड़प के बहुत बुरी स्थिति में वो मर गए हैं। और उसके बाद भी वहाँ के जो लोग हैं, जो सोसाइटी के लोग हैं या सरपंच सचिव जो भी वहाँ जानकार और आ, मतलब जो जिम्मेदार लोग हैं, वो लोगों ने क्या किया है, गौवंश को हमारे सोसाइटी का नाम ख़राब ना हो या ये गौवंश ख़त्म हो गई है, कोई बवाल ना हो करके ट्रैक्टर से बहुत विभत्स तरीके से घसीट के बाहर बाहर दूसरे दूसरे खेत में डाल दिए। और वो खेत में डालने के बाद ये हुआ कि वो जो जंगली जानवर, पशु, कुत्ते, ये नोच नोच के खा गए हैं। आप उस जब फोटो का अवलोकन करेंगे तो आपका हृदय कांप जाएगा कि गौ माता के साथ इस देश में, इस राजनांदगांव संस्कारधानी में किस तरह से दुर्व्यवहार हुआ और वो किस बुरी मौत से वो किस मतलब तड़प तड़प के किस बुरी तरह से मरी है वो। पूरा अस्थि पंजर अंदर का दिख रहा है, अंदर का पूरा जो शरीर का आंतरिक हिस्सा है वो तक बाहर आ गया, कुत्ते और जंगली जानवर का नोच के खा गया और फेंक दिए, सड़ रहा है गौवंश का जो शरीर है, मृत शरीर है। तो ये जो विषय है बहुत गंभीर विषय है। प्रशासन, छत्तीसगढ़ शासन, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी नारा देते हैं गरवा गरवा नरवा घुरवा बाड़ी, और धरातल में देखेंगे तो गौवंश की तस्करी छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा बढ़ गई, गौ हत्या बढ़ गई है। गौ माता 18 गौवंश आज इतनी बुरी तरह से मरी है भूख प्यास से तड़प के। तो आप सोचो कि गौ की हाय और हत्या ये किसके ऊपर जाएगी और कौन इसका भागी बनेगा। आज जब वो फोटो हम लोगों ने देखा तो हमारा हृदय कांप गया कि हे गौ माता, इस संस्कारधानी और नारा देने वाला जो एक योजना चल रही है, बोले गौ वंशों के लिए बड़े बड़े नारे दिए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी योजना की बात की जा रही है, यथार्थ के धरातल में कुछ भी नहीं है। आज गौ तस्करी, गौ हत्या और भूख प्यास से गौ मर रही है, बीमारी से मर रही, कोई शासन प्रशासन का ठोस व्यवस्था नहीं है। मांग ये कर रहे हैं कि पदुमतरा जो में जो 18 गौवंश तड़प तड़प के भूख प्यास से सड़ रही है, मर रही है, आज उसके जांच की जाए और दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। और शासन प्रशासन गौ को हिंदू समाज माँ मानता है, आज वो बहुत बुरी स्थिति में है, बहुत दयनीय स्थिति में छत्तीसगढ़ में।